हेलो स्टुडेंट मैं पवन भमूरिया फिरिक्स का आज हम चेप्टर 14 डिसकस करेंगे और यह जो चेप्टर है यह तीन नंबर का अब्जेक्टिव चेप्टर है इसमें से थ्री मार्क्स के अब्जेक्टिव आएंगे तो यह एक इंपोर्डेंट चेप्टर है और यह लास् इस कोश्यन इश्टा करते हैं इस कोशने जर्मीनियम क्रिस्टाल में वर्जी तूरजय अंतराल कितना होता है और इनर्जी की बात करें तो जर्मीनियम न में होता है यह होता है 0.7 electron-old और वहीं silicon में यह होता है 1.1 electron-old पर यह option तो यहां कहीं दिखनी रहें यहां पर दिख रहा है 1.2 in 10 to the power minus 19 1.76 in 10 to the power minus 19 पर वो joule में वैल्य है तो अगर joule में है तो इनको हम convert कर लेंगे multiply कर देंगे 1.6 to the power minus 19 से और जब इनका हम multiply करेंगे तो हमको यहाँ पर value मिलेगी around 1.2 into 10 to the power minus 19 joule जर्मिनियम के लिए forbidden gap, energy gap, वर्जी तुर्जा अंतराल यह दोनों value भी याद रखना है 0.7 electron for germanium, germanium के लिए 0.7 electron and silicon के लिए 1.1 electron नेक्स्ट जो कुश्चन है वो है germanium crystal में P को टाइप P टाइप आर्थचालक बनाने के लिए इसमें मिलाई जाने वाले आसवद्दी की सहुजगता क्या होगी दा वैलेंसी आप दे इंप्योर्डी सेड़ेट वा germanium crystal जो है उसकी लास सेल में कितने लेक्टरान होते हैं फोर इलेक्टरान होते हैं लास सेल में तो फोर इलेक्टरान है 1234 अब इस crystal से हमको क्या करना है इंप्योर्डी मिक्स करना है तो इंप्योर्डी मिक्स करना है मतलब germanium crystal जो crystal उसमें से germanium हट जाएगा और उसके इस्तान पर कोई नया atom आ जाएगा वह एटम जो होगा उसको यहां बात होगी या तो इलुमीनियम आ सकता है अपने पढ़ा और इंडियम आसकता है तो इंडियम मिक्स करते हैं अगर इसा करते हैं तो इक प्लेस पर क्या हो जाएगा ओल जन्रेट हो जाएगा जिससे वह पी लिए आपको याद रखना है वेलेंसी 3 होना चाहिए और एंड टाइप सेमिकंडक्टर के लिए वेलेंसी कितनी होना चाहिए यहां पर आएगा नेक्स कोश्चन है पी एन संदी डायोड में आउच्छे पर्त में होते हैं तो जो डिप्लिशन लेयर होती है उसमें क्या होते हैं तो इस्टेशनरी आयन होते हैं निश्चल आयन होते हैं ऐसे आयन होते हैं जो मूव नहीं कर सकते हैं मोमेंट नहीं कर सकते हैं नेक्स या फिर 10 to the power minus 6 हम रिख सकते हैं meter तो इतनी depletion layer की थिकनेस होती है तो D is equal to 10 to the power minus 6 meter अउच्छे पर्त की मोटाई है depletion layer की gap है या थिकनेस है name gate के लिए boolean expression में name gate नहीं तीनों gate के लिए बता देता हूँ पहले बात करते हम not gate की तो not gate के लिए तो boolean expression y is equal to a bar होती है और gate के लिए बात करे तो y is equal to a plus b होती है और end gate के लिए बात करे तो boolean expression होता है y is equal to a dot b अब अगर नौर की बात करें तो नौर में क्या हो जाएगा A प्लस B का होल बार और नेंड की बात करें तो नेंड में हो जाएगा A.B का होल बार हमको किसके लिए पूछाए नेंड गेट के लिए तो D option है A.B का होल बार is equal to Y Next question सुन्य ताप पर जर्मिनियम का टुकड़ा विववार करता है अगर 0 degree absolute 0 है 0 Kelvin है 0 Kelvin पर semiconductor जो है वो क्या बन जाता है Insulator बन जाता है Insulator तो Insulation लिखा है Electrical Insulation विद्दूत रोधी की भाती विववार करेगा ताप कम करने से Germanium अर्दचालक का प्रति रोध जो है वो क्या हो जाता है Resistance जो है वो बढ़ जाता है बढ़ते आता है मतलब increase हो जाता है और value कितनी आ जाएगी 0 Kelvin Next question Fill in the blanks Next question है हमारा एक और चीज Semiconductor के लिए याद रखेंगे आप temperature rise करते हैं तो उसका resistance decrease होता है और उसकी conductivity conductance increase होता है किसी अर्दचालक का प्रतिरोध असुद्धी मिलाने पर डेस डेस हो जाता है तो अगर हमारे पास एक semiconductor है अर्दचालक है उसमें इंपरिटी मिक्स करते हैं तो उसकी conductivity increase होती है और अगर conductivity increase होगी तो यहाँ पर पूछा है resistance का तो resistance will be decrease कम हो जाएगा तो याद रखेंगे अर्दचालकों में असुद्धी मिलाने से प्रतिरोध कम हो जाता है घड़ जाता है अर्दचालक में अर्दचालक में अन का मतलब है negative और negative जो है उसमें कौन होते हैं electron होते हैं तो यह जो बहु संख्यक आवेस्वाहक की बात की है majority charge career जो है वो कौन होते हैं electron होते हैं यही पर अगर question P type का होता तो हम वहाँ पर बोलते होल किसी अर्दचालक का ताप बढ़ाने पर अभी बता है मैंने अर्दचालक का ताप बढ़ाने से उसकी चालकता क्या हो जाती है increase हो जाती है बढ़ जाती है तो याद रखेंगे तो लिखा है on increasing the temperature of a semiconductor its conductivity become increases increase याद रखेंगे नीज अर्दचालकों में वर्जित उर्जा अंतराल की कोटी तो जो forbidden energy gap है वो intrinsic जो semiconductor होते pure semiconductor जो होते है उनमें around एक electron old होती है कितनी होती है एक electron old intrinsic semiconductor बोलते है name gate में end gate के साथ क्या लगा होता है तो name gate बनता के से अगर हमारे पास एक end gate है इस end gate के आगे हम क्या लगा देते एक not gate तो इन दोनों को अगर combine करते है तो जो नया gate हमको मिलता है वो gate कौन सा होता है nand होता है तो nand gate के आग nand gate में end gate के आगे क्या लगा होता है तो answer not gate होता है यहां पर आंसर हो जाएगा not gate याद रखेंगे next question इसको क्या का जाता inverted gate बोलते inverted gate और with crumb भी का जाता है इंदी में with crumb gate का जाता है यह उल्टा कर देता जीरो को one और one को zero end gate का boolean expression तो मैंने आपको बता दिया था एंड gate का boolean expression y is equal to क्या होगा a.b होगा y is equal to क्या होगा a.b important question नहीं है यदि y बराबर a.b है तो gate कौन सा होगा a.b है तो end होता है और उसका bar है तो gate will be nand gate कौन सा होगा nand gate होगा next question name gate का boolean expression तो name gate का भी बताया मैंने y is equal to a.b होगा याद रखेंगे बार-बार repeat होना भी अच्छी बात है जल्दी से याद आ जाएगा अब कि उर्जित उर्जा अंतराल जो है किस प्रकार परिवर्तित हो जाता है तो अगर हम पेंटावेलेंट जो हमारी इंप्योटी से उसको mix करते हैं तो जो एनर्जी गेप है वो क्या हो जाता है increase हो जाता है क्या हो जाएगा increase हो जाएगा तो नीज अर्द चालक में पंच संयोजी असुद्धी मिलाने पर वर्जित उर्जा अंतराल जो है वह किस प्रकार परिवर्तित होगा तो वो क्योंकि पेंटावेलेंट इंप्योटी स्मिक्स करने से और सेमी कंड़क्टर जो अब कंड़क करेगा तो कंड़क करेगा तो इसका मीनिंग है कि वह जो गेप है वो क्या हो जाएगा काम हो जाएगा तो यहाँ पर आएगा मिलाया से मतलब हमक्ट ट्राइवेलेंट यह पेंटावेलेंट दोनों इंप्योटी स्मिक्स करे तो वो क्या हो जाएगा χांगा याद Review कि क्ड़किविटी इंक्रीज होगेंकि अगर इनर्जी Cat क्या हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगा तो गेप विल भी डिक्रीजेज चालक चालन इलेक्टरानों का अपवाह वेक होलों के वेक अपवावेक से क्या होता है जो इलेक्टरान है कंडक्सन इलेक्टरान उनका जो ड्रिप्ट वेलासिटी है वो होल की ड्रिप्ट वेलासिट है कि this n यह वर में बड़ाने पर मोटाई और अगर हम बैस की सकती लाट मैं और यह इनक्रीज हो सब्सक्राइब गजाएगी और जाथ हैं готов तो रिवर्स बायस में यह जो डिप्लिशन लेयर है उसकी जो ठिकने से वो बढ़ जाएगी किस बायस में प्रतिरोध बहुत अधिक होता है तो आप जानते हैं रिवर्स बायस में करण का फ्लो नहीं होता तो याद रखेंगे रिवर्स बायस रिवर्स बायस ठीक है तो रिवर्स बायस जो है उसमें क्या होता है यह जो प्रतिरोध होता है वो हाई होता है अधिक्तम होता है इस करण करण का फ्लो नहीं के बराबर या बहुत कम होता है किस गेट को विद्ध करम गेट का जाता है मोस्त आंप नॉड गेट को इनवर्जन गेट कर जाता है नेक्स हमारे पास मेजद कॉलम टेंग परिपत की बात की है तो टेंग परिपत हम किसको बोलने हैं जब हमारे पास इंडक्टर मतलब L और केपेसिटर मतलब C यहां पर इसमें आ जाएगा लसी किट सुरी पॉस्ट इस और चालक नीज अर्धचालक जो है वह कौन है नीज मतलब प्योर अर्धचालक प्योर हमारा जो सेमिकंडक्टर वह जर्मेंनियम है तो इसका राइट आइंसर जर्मेंनियम होगा और होल का नंबर ज्यादा होगा अ और इलेक्ट्रान का नंबर ज्यादा है तो एंटाइब का सेमिकंडक्टर होगा तो यह हमारा अर्दचालक मंदर सेमिकंडक्टर पर छोटा सा वीडियो था यह अच्छे से देखिए और इसके कोश्चनों को याद कीजिए एक्जाम में इन ही में से कोश्चन आपको आएंग देखिए अच्छर पर दोगा है तो पर लोगा है